दोस्तों MCC द्वारा काउंसलिंग के रिगार्डिंग तीन नए नोटिस डाले गए हैं। तो सबसे पहले हम पहले नोटिस की बात करते हैं। तो इसमें दिखाया गया है कि जो सीट सरेंडर करना है राउंड वन की, वो सेवनटीन्थ नवंबर 2020 दोपहर दो बजे तक कर सकते हैं। अभी काफ़ी स्टूडेंट को कंफ्यूज ये है कि ये सरेंडर किन स्टूडेंट को करनी है। तो दोस्तों, जिन कैंडिडेट ने ऑलरेडी सीट पर ज्वाइन कर लिया है और डॉक्यूमेंट्स डिपॉजिट कर दिए हैं, फीस डिपॉजिट कर दी है और वो अब इस सीट को छोड़ना चाहते हैं, यानी कि फर्स्ट राउंड की सीट को छोड़ते हैं, वो आज दोपहर दो बजे तक इसको छोड़ सकते हैं। लेकिन जिन कैंडिडेट ने अगर कहीं रिपोर्ट नहीं किया है तो उनको कुछ भी करने की जरूरत नहीं है, वो सेकंड राउंड के लिए एलिजिबल हैं ऑल इंडिया के कोटे के लिए। तो इसमें सेकंड राउंड में आप पार्टिसिपेट कर सकते हैं। ये सिर्फ उन्हीं कैंडिडेट के लिए है जिन्होंने ऑलरेडी ज्वाइन कर लिया ऑल इंडिया के फर्स्ट राउंड में और वो सीट छोड़ना चाहते हैं, उनको कहीं स्टेट में सीट मिल गई है तो वो सरेंडर कर सकते हैं इस सीट को। दूसरा जो नोटिस दिया गया है वो नोटिस ईएसआईसी कोटा के रिगार्डिंग दिया गया है। सेकंड राउंड से ईएसआईसी कोटा के लिए रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं, यानी कि सेकंड राउंड में जो आईपी कोटा है उसकी सीट अलॉट होंगी, तो फ्रेश रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं स्टूडेंट। जो आईपी कोटा के अंदर आते हैं वो इसमें रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। सेकंड राउंड में आईपी कोटा का सीट अलॉटमेंट होगा। इसके बाद में जो थर्ड नोटिस दिया गया है वो जिपमर के रिगार्डिंग दिया गया है, यानी कि जो कैंडिडेट जिपमर के डोमिसाइल कैंडिडेट हैं और वो जिपमर का इंटरनल कोटा अवेल करना चाहते हैं तो अपना वो कास्ट सर्टिफिकेट और डोमिसाइल सर्टिफिकेट 18 नवंबर 2020 को 2020 तक इस दिए गए लिंक पर वो अपलोड कर सकते हैं। तो इस प्रकार के ये तीनों प्रकार के नोटिस थे जो मैंने आपको बता दिया है, MCC की वेबसाइट पर अवेलेबल हैं, आप उस पर जाके देख सकते हैं। ये बाकी अपडेट मिलेगी तो मैं आपको इन्फॉर्म कर दूंगा। तब तक के लिए जय हिंद।